गाइज आप सभी का फाइनली पार्ट फोर आ गया है, तो जल्दी से पार्ट फोर देखना है। अभी तक हमने क्या किया कि पार्ट वन, जो हमारा पार्ट वन था, पा, पार्ट टू था, उसमें हम लोगों ने सॉल्यूशन कर लिया था, किसका, ओटी का, यानी कि ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन कर लिया था। उसके बाद जो हमारा पार्ट थ्री था उसमें हमने टू मार्क्स के क्वेश्चन देखे, टू मार्क्स का सॉल्यूशन, साथ में क्वेश्चंस देखे थे। अब जो फोर्थ पार्ट है, यानी कि ये जो पार्ट फोर है, ठीक है, अब पार्ट फोर में आपका वोल सॉल्यूशन है, यानी कि बड़े क्वेश्चंस का, यानी कि दो मार्क्स, तीन मार्क्स, चार मार्क्स वाले का भी सॉल्यूशन है। तो गाइज इतनी मेहनत के लिए क्या एक सब्सक्राइब नहीं कर सकते हो भैया को? मतलब सिर्फ भैया बस मांग रहे हैं तुमसे एक सब्सक्राइब, कि जिससे आने वाले एग्ज़ाम में तुम्हारी हेल्प हो सके। हमारे अपने लिए कुछ नहीं है, हमारी जो मेहनत है हमें उसका मिल जाता है, ठीक है, वो तो हम किसी भी काम में करें। अब आप लोग सोचोगे कि भैया आप यूट्यूब पर वीडियोस डाल रहे हो तो आपको तो पैसे मिलते होंगे, तो वो तो यार मैं किसी भी चीज़ में मेहनत करूँगा वो तो उसमें मिलेंगे, है ना। लेकिन ऐसा होता है ना कि वो मेहनत एक जेन्युइन मेहनत होनी चाहिए ना, कि किसी की मदद के लिए कर रहे हैं, है ना। तो उस चीज़ के लिए भी थोड़ा बहुत एफर्ट्स मिलो, जिससे आप सब्सक्राइब करते हो ना तो एक ऐसा मोटिवेशन मिलता है यार, बहुत बच्चे ट्रस्ट करते हैं, बच्चे विश्वास करते हैं, तो हम उन्हें सही चीज़ प्रोवाइड कराएं, सही चीज़ अच्छा करें। तो बच्चा प्लीज़ लाइक कर दिया करो यार, ठीक है। चलो अब इसके बाद हम लोग देखने वाले इसका सॉल्यूशन। ये पेपर आपने देख लिया, अब यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, जिन्होंने ये सॉल्यूशन नहीं देखा तो वो पार्ट थ्री और पार्ट टू देख लें, उनका हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन पढ़ लो एक एक करके, तो सॉल्यूशन बता देंगे। कोशिका की परिभाषा, फिर पेप्टाइड बंध किसे कहते हैं, इनमें से अथवा वाला नहीं करेंगे, एक एक करेंगे, ठीक है। जैव क्षमता के बारे में लिखिए, रक्त के कार्य लिखिए, ठीक है, ये सब अपन लोग देखने वाले हैं, ओके। तो यहाँ से अपना ये आंसर रहा। टोटल क्वेश्चन है हमारे बीस, तो यहाँ से देखेंगे। अब जिन्होंने पार्ट वन या पार्ट टू, पार्ट थ्री कुछ नहीं देखा है तो वो इस वीडियो से पूरा कवर कर सकते हैं। तो जैसे पहला, अगर आपके दोस्तों ने कोई भी वीडियो नहीं देखी तो वो इस वीडियो को देखकर पूरा सॉल्यूशन कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। पहले का आंसर ये हो गया, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा एंड पांचवा, छः नंबर वो एंड छठवा, छः नंबर यहाँ पर कंफर्म। दूसरा क्वेश्चन रिक्त स्थान, छः नंबर यहाँ पर कंफर्म, पाँच नंबर, फिर उसके बाद सत्य सत्य, छः नंबर यहाँ पर कंफर्म, फिर मैचिंग में पाँच नंबर यहाँ पर कंफर्म, फिर उसके बाद मधुमेह में पाँच नंबर यहाँ पर कंफर्म हो गए। यहाँ टोटल हमारे हो गए अट्ठाईस क्वेश्चंस, अट्ठाईस मार्क्स कंप्लीट, अट्ठाईस मार्क्स कंप्लीट हो गए, ठीक है। अब यहाँ से अपन लोग फिर आ जाएंगे यहाँ पर, जो कि हमारे रहने वाले हैं दो दो मार्क्स के क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन आपके पास है, स्क्रीनशॉट आपने ले रखा था तो क्वेश्चन आपके पास हैं, तो इसमें हम क्वेश्चंस डालना थोड़ी पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि मतलब जैसे क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, वो आप लोग देखते चलना, ठीक है। अपने जो स्क्रीनशॉट आपके रखे हैं उससे देखते चलना। बाकी इसको एक एक बार पढ़ लो, हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम लिखें कि ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ठीक है। तो ये रहा कोशिका सेल, सजीवों के शरीर में रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है और प्रायः स्वतः जनन की समर्थ रखती है।
ठीक है, उसके बाद जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है उसको आपको यहाँ से लिखना है। एक अमीनो अम्ल को सी ओ एच समूह दूसरे अमीनो अम्ल के माइनस एन एच टू की अभिक्रिया करके एमाइड या लवण बना लेते हैं, इसे पेप्टाइड कहते हैं। ये हमारा सातवां क्वेश्चन हो गया। ठीक है, आठवां क्वेश्चन हमारा श्वसन गुणांक को स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन आपके डायरेक्ट यहाँ पर लिख दिए गए हैं तो आपको यहीं से देखना है। ठीक है, श्वसन गुणांक को स्पष्ट करना है, ये एट्थ क्वेश्चन है आपका। श्वसन गुणांक को स्पष्ट करना है या अलसी ऑक्सीजन ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट करना है। तो यहाँ पर हम लोग श्वसन के श्वसन गुणांक को परिभाषित करेंगे, यानी कि अथवा वाला ना करके ऊपर वाला करेंगे। ठीक है, ये रहा आपका आंसर कि श्वसन के दौरान मुक्त सी ओ टू तथा प्रयुक्त ओ टू में अनुपात को श्वसन गुणांक कहा जाता है। कितना इजी है, श्वसन के दौरान मुक्त सी ओ टू तथा प्रयुक्त ओ टू के अनुपात को, यानी कि C O two plus O two के अनुपात को हम लोग श्वसन गुणांक कहते हैं। इतना भी लिख दोगे तो नंबर मिल जाएगा। इसे आर क्यू से प्रदर्शित करते हैं। वसा के लिए आर क्यू का मान एक से कम होता है, दो नंबर मिल जाएंगे। बस इतना याद रखना कि C O two plus O two या सी ओ टू तथा ओ टू के अनुपात यानी कि रेशियो को श्वसन को हम लोग क्या कहते हैं, श्वसन गुणांक कहते हैं। सी ओ टू और ओ टू बस याद रखना है, दो नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद तुम लोग ये भी लिख सकते हो कि आर क्यू से इसे प्रदर्शित करते हैं तथा वसा के लिए आर क्यू का मान एक होता है। ठीक है, दो नंबर मिल जाएंगे। अगर यहाँ तक भी लिखते हो तो दो नंबर मिल जाएंगे। अगर ये बड़ा है तो टीचर के ऊपर इंप्रेशन अच्छा बनेगा, तो वो बाकी तुम्हारी कॉपी बढ़िया तरीके से चेक करेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव क्षमता के बारे में लिखना है हमें। तो जिस पूरा यहाँ से करेंगे, जिस व्यक्ति की जैव क्षमता, जिस व्यक्ति की जैव क्षमता जितनी अधिक होती है उसके शरीर की जितनी क्रियाओं के लिए उतनी ही ऊर्जा प्राप्त होती है। पुरुष की जैव क्षमता स्त्रियों की जैव क्षमता से अधिक होती है। स्त्रियों की प्राय जैव क्षमता या, क्या होती है, कम होती है, है ना। तो बस ये लिखना है, जैव क्षमता के बारे में लिखना है। और इस जैव क्षमता के बारे में तुम्हें एक चीज़ याद रखना है, मेल एंड फीमेल, कि मेल की ज़्यादा होती है, इनकी प्लस पॉजिटिव में रहती है, और माइन जो स्त्री यानी कि फीमेल है उसकी जैव क्षमता कम होती है, जो ऊर्जा रहती है। मतलब जैसे आपने देखा होगा ना कि कोई भी आ, आ, क्रिकेट है तो क्रिकेट में जो गर्ल्स का रहता है उनका, जैसे बॉयज़ का बाउंड्री ज़्यादा बड़ा रहता है, गर्ल्स का बाउंड्री छोटा रहता है। तो उसी के हिसाब से बस आपको ये चीज़ याद रखना कि जैव क्षमता ऊर्जा वगैरह पुरुषों में ज़्यादा होती है। ठीक है, चलो उसके बाद रक्त का कार्य लिखना है, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है पूरा कंप्लीट। अब तुम्हें तो पता ही होगा कि रक्त का कार्य क्या रहता है, तो ये तो कॉमन क्वेश्चन है कि ऊतकों को ऑक्सीजन पहुंचाना, है ना, प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षात्मक कार्य होता है, पोषण तत्वों में ले जाना, ठीक है, साथ में जैसे ये तीन पॉइंट हो गए, पोषक तत्वों में ले जाना, जैसे भी ना लिखोगे तो कोई दिक्कत नहीं, वरना अमीलो अम्ल लिख देना, ठीक है, वसा इत्यादि ये लिख सकते हो, ठीक है, लिख देना, ग्लूकोज वगैरह, अमीनो अम्ल, वसा इत्यादि। देखो आपको एक एक आंसर अच्छे से समझा रहे हैं, जिससे आपकी, हमने देखो आपको इसके श्वसन के बारे में बताया, आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाएगा कि भैया ने सी ओ टू और ओ टू वाला कुछ बताया था कि सी ओ टू और ओ टू के अनुपात को क्या कहते हैं, श्वसन गुणांक, ठीक है। आर क्यू बताया था कि इसे आर क्यू से प्रदर्शित करते हैं और आर क्यू का मान एक से कम होता है, भैया ने ये बताया था toppers solution वाले ने। तो तुम क्वेश्चन देखोगे श्वसन गुणांक, तुम तुरंत आंसर लिख दोगे, तुम्हारे माइंड में अपने आप ही आ जाएगा, ठीक है। जैव क्षमता के बारे में अब भैया ने क्या बताया था कि पुरुषों की जैव क्षमता अधिक होती है, महिलाओं की कम होती है, ठीक है, मतलब ऊर्जा पुरुषों में ज़्यादा होती है और महिलाओं में थोड़ी कम होती है अकॉर्डिंग टू मेल, ठीक है। तो ये लिख दोगे। अब बिल्कुल माइंड में बैठ गया, रटने की तो बिल्कुल ज़रूरत है नहीं, है ना। तो अगर आप बस इतना ही आप करना कि बस वीडियो देख लिया करो हर वीडियो को, तो तुम लोगों का हर चीज़ बन जाएगा, ठीक है। चलो रक्त का कार्य लिखना है। रक्त का कार्य अब भैया ने क्या बताया कि ऊतकों को ऑक्सीजन पहुंचाना, ऊतकों को याद ना रखे तो ऊँटों को याद रख लेना, ऊँटों को हमें क्या करना है, ऑक्सीजन पहुंचाना है, ये याद रहेगा कि ऊँट यानी कि कैमल्स को हमें क्या करना है, ऑक्सीजन पहुंचाना है। तो ये एक पॉइंट तो ये हो गया। अब और रक्त क्या करता है हमारा, प्रतिरक्षात्मक कार्य, मतलब ये हमारे जो इनर लेयर्स होती हैं ब्लड्स की, है ना, सेल्स इनर लेयर्स होती हैं, इनको ये प्रतिरक्षा करता है, है ना। जब हमें थोड़ा सा कहीं से लग जाता है तो ये कैसे खून निकल आता है, क्योंकि फिर इसकी रिकवरी चालू हो जाती है, है ना, ये रिकवरी के लिए होता है, याद रहेगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट आपको लिख देना है कि पोषण तत्वों को ले जाना। ये हमारे जो पोषण तत्व होते हैं, हमारी बॉडी में एक मशीन चलती है, उन चीज़ों को यहाँ से वहाँ ले जाना, यानी कि अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, वसा इत्यादि, इन सब चीज़ों के लिए, ठीक है। याद हो रहा है, डिफ़िकल्टी तो नहीं आ रही बच्चा कोई? अगर आ रही हो तो मैनेज कर लेना, क्योंकि अभी हमारे पास इतना टाइम है नहीं कि हम अपन को एक एक चीज़ डिटेल से समझाएं, है ना। आपके लिए पूरे दिन पूरी रात लगे पड़े हैं, बस सिर्फ आपकी मेहनत के लिए। व्हाट्सअप भी बैन करा लिया अपना, ठीक है। बस अब यही है यूट्यूब, और तुम लोग सपोर्ट करो यार, ऐसा नहीं है अभी जो भैया जितने आसानी से कह रहे हैं ना कि व्हाट्सअप बैन हो गया, गाइस ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हमारा बहुत ट्रांजैक्शन उस पर डला पड़ा है, मतलब आप सोचोगे नहीं, मतलब ये जो यूट्यूब, मतलब ये पेपर वगैरह का, ये पैसों को लेकर बहुत ना व्हाट्सअप बिजनेस चल रहा है ना व्हाट्सअप चल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करें।
बाकी हम इतना ईजिली बता रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी वाली प्रॉब्लम है, फिर भी आपके लिए हेल्प कर रहे हैं, वीडियोस डाल रहे हैं, तो बस एक सब्सक्राइब ही की तो बात है, कर देना, ठीक है भैया को। चलो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक जीव की परिभाषा लिखिए। तो ये रही, एक यूरिक, यूकैरियोटिक जीव अतिरिक्त नाइट्रोजन की प्रक्रिया को रूप में उत्तेजित करता है, उत्सर्जित करता है, ठीक है, ये पूरा कंप्लीट लिख लेना। उसके बाद यहाँ पर हमारा आ जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर ये हमने बताया था ना सी थ्री और सी फोर में अंतर, ये वाला भी कर लेना, तीन पॉइंट। ये सामान्य वातावरण के लिए अनुकूल होता है और ये तीव्र प्रकाश के वातावरण के लिए उपस्थित होता है। इसके लिए उपयुक्त तापमान कितना, 25 डिग्री चाहिए पड़ता है, सी थ्री को 25 डिग्री चाहिए पड़ता है और सी फोर को 30 से 45 डिग्री चाहिए पड़ता है, ठीक है। और इसके बाद ये तीनों पॉइंट कर लेना। फिर श्वसन अंग और श्वसन में परिभाषा बतानी है, ठीक है, अंतः और निश्वसन में अंतर बताने हैं, ठीक है। ये तो तुम लोग गूगल से भी निकाल लोगे तो मिल जाएगा। उसके बाद हाइड्रोजन के चार प्रमुख कार्य लिखने हैं, है ना। चलो ये भी हो गया हमारा। इसके बाद यहाँ पर पेप्टाइड नंग किसे कहते हैं, ये भी हो गया। तो यहाँ पर तुम लोगों का कंप्लीट सॉल्यूशन हो गया। एक दो क्वेश्चंस बचे रहे तो उनको बच्चा आप मैनेज कर लेना अब, आ, क्योंकि अब हमारा ये लास्ट वीडियो होगी आपकी जहाँ तक बायो की। इसके बाद केमिस्ट्री की भी तैयारी कराई जाएगी, आप ये पेपर दे के आओ आराम से, ओके। और आपको क्या ही करना है कि बस सब्सक्राइब करके जाना और व्हाट्सएप ग्रुप पे जो लोग ज्वाइन थे तो ज्वाइन रहना, लेफ़्ट हो जाओगे तो फिर आपका ही लॉस है यार, क्योंकि आने वाले टाइम में फिर वो व्हाट्सएप ग्रुप शायद मैं लिंक शेयर ना करूं, तो जो जितने लोग ज्वाइन हैं तो ज्वाइन ही रहेंगे और जिनको हटना है तो वो हट सकते हैं, कोई बात नहीं है उसमें, ठीक है। हमारा जैसे ही व्हाट्सअप आता है अब उसी के लिए लगना है, मेल वगैरह होना है, सब कुछ प्रोसेस चालू रहनी है। तो होप करना कि यार वो जल्दी से जल्दी आ जाए, ठीक है। आप लोग बस बेस्ट ऑफ लक, इस वीडियो को पढ़ के आराम से 12 बजे तक फ्री हो जाओ, ठीक है। अभी बज रहे हैं साढ़े ग्यारह और ये वीडियो अपलोड हो जाएगी 12 बजे तक, तो 12 बजे तक आराम से तुम लोग साढ़े बारह तक वीडियो देख लेना, नाश्ता वगैरह करना आराम से, भगवान से मतलब उनके पास बैठ के 2-3 मिनट उनके पास बैठना, बातें करना उनसे, और फिर अपना एग्ज़ाम देने जाना, ठीक है। भगवान से ज़रूर से आपके उनके पास बैठकर या उनसे उनके पैर छूकर ज़रूर से जाने हैं, ठीक है। चलो, या आप जिस भी भगवान को मानते हो आप उनके कर लेना, ठीक है। चलो बाय।